जय जिनेंद्र, जय माता जी। मैं हूँ पंडित युगवीर जैन। हमारी जो यूट्यूब पे हमने सीरीज़ चालू की है, आप अपना कमेंट हमारे जो कमेंट में सेक्शन में आप यूट्यूब के अपने बर्थ डेट डालेंगे तो यूट्यूब पे फ्री में वीडियो बनेगा। रैंडमली सेलेक्ट किया जाता है लकी लोगों को। तो आज हमने नंबर लिया है शुभमॉय बनर्जी का। ये कोलकाता से है, 25 मई 1994 और बारह बज के सत्ताईस पी एम कोलकाता। ठीक है, शुभमॉय बनर्जी का आज हम देखते हैं, इन, इन्होंने अपनी बर्थ चार्ट और अपना जो डिटेल भेजा है इसमें ऐसा है, when will when I will peak in my career, business का सवाल है, कैरियर के क्या हाउस कैसा है, वाइफ के साथ रिलेशन कैसा रहेगा, तो ये तीन उनके दो तीन खास सवाल है। तो चलिए हम इनकी कुंडली की चर्चा करते हैं। इनका बर्थ चार्ट है सिंह लग्न का, सिंह लग्न की इनकी कुंडली है और इनकी वृश्चिक राशि है और लग्न का जो लॉर्ड है सूर्य वो दसवें घर में है। तो देखिए सर, आपका जो लग्न का लॉर्ड जो दसवें घर में गया है, ये एक बहुत बड़ा वरदान है। आपने अपने जो कैरियर का सवाल किया है हमसे, आपको ये कैरियर में बहुत ऊंचाइयों तक लेके जाएगा। और लोग सिर्फ पैसा कमाते हैं, लेकिन सूर्य आपको नाम भी देता है, नेम देता है, फेम देता है, प्रसिद्धि देता है। जैसे कि यूट्यूब पे आज बहुत से लोग नाम कमाते हैं, वो लोग पैसा तो कमाते ही है, लेकिन दूर दूर तक उनको लोग पहचानते हैं, उनका नेम होता है, उनका फेम होता है। तो इस तरीके से आप ऐसी फील्ड चूज़ कर सकते हैं जिसमें आपका नेम फेम भी बनेगा। पैसा तो साइड पार्ट आना ही है। तो आपका जो दूसरा, देखिए लग्न का मालिक जैसा मैंने कहा सूर्य, ये आपको पॉलिटिकली भी कनेक्ट करता है। हम आपका एक्स्ट्रा भी पॉइंट सबको कवर कर देते हैं। ये पॉलिटिकली भी आपको कनेक्टेड बनाएगा। अच्छे अच्छे लोगों के साथ, बड़े लोगों के साथ, बड़े ओहदेदार लोगों के साथ आपके कॉन्टैक्ट्स बनेंगे, पहचान बनेगी, उससे भी आपको लाइफ में सपोर्ट मिलेगा। आपका पैसे का मालिक जो है, धन का मालिक, वो है लाभ भाव में शुक्र, और वो स्वग्रही बैठा है। ये पुष्कर योग बना रहा है। ऐसा इंसान शून्य से शुरुआत करके करोड़पति बनता है, करोड़ों रुपए कमाता है, लाखों करोड़ों रुपए। और साथ में ये एक बूथ अकेला कम था जो वहाँ पे उसका मित्र शुक्र भी आ गया, जो कैरियर हाउस का मालिक है। तो ये, और ये लैंडलॉर्ड योग बना रहा है, भूमिपति योग बना रहा है। तो आपकी कुंडली में आपकी खुद की प्रॉपर्टी के योग, एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी के योग, ऐसे आपके बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। तो पैसे का तो आपका जो सवाल है ये बहुत, मतलब बहुत अच्छा पैसा आपकी लाइफ में रहेगा, आप बहुत अच्छा पैसा कमा पाएंगे, बहुत लकी है आप। लेकिन एक चीज़ है यहाँ पे कि थर्ड हाउस में गुरु राहु का चांडाल योग है, वो चीज़ अच्छी नहीं है, क्योंकि गुरु राहु का चांडाल योग एक तो ये फिफ्थ हाउस का मालिक है, यानी पुराने जन्म में कुछ देवी देवताओं के द्वारा कुछ आपका धार्मिक कार्य में आपसे कुछ गलती होती है, तब ऐसा पांचवा घर बिगड़ता है, या हम कुछ धर्म के मामले में हम कुछ हमारे हाथ से कुछ गलत हुआ हो, हमने धर्म के क्षेत्र में कुछ गलत किया हो, पाप किया हो, भगवान का कुछ, कई सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, वो मैं लेना नहीं चाहता हूँ क्योंकि वो डायरेक्टली आपसे कनेक्ट नहीं होता है। एग्जाम्पल में समझे हमने किसी ने भगवान की चीज़ का कुछ अपमान कर दिया, किसी ने भगवान की कोई चीज़ चुरा ली, कुछ ये सब एक इस तरह के जो पाप होते हैं हमारे पुराने जन्म के, धर्म का हम अपमान करते हैं, तो ये सब इस तरीके से पांचवा घर भी करता है। तो ये क्या करता है, ईश्वरीय कृपा में बाधा बताता है। तो जो इतनी तरक्की, पैसा तो आएगा, बिजनेस सक्सेस होगा, लेकिन साथ में थोड़ा स्ट्रगल भी रहेगा, उतार चढ़ाव भी रहेगा, थोड़ी परेशानियाँ भी रहेगी। संतान के मामले में चिंता भी यहाँ पे इसके कारण आती है। कई बार होने में डिले होता है, हो जाती है तो थोड़ा बहुत संतान की प्रगति में इंसान परेशान रहता है, संतान बड़ी होने के बाद उसके साथ मतभेद रहता है। और चौथा जो घर है आपका, आपका सवाल है मेरी फैमिली लाइफ कैसी रहेगी, पत्नी के साथ आपकी लाइफ कैसी रहेगी। तो देखिए चौथे भाव में चंद्रमा नीच का है आपके, और ये क्या करता है, चौथे भाव का नीच का चंद्रमा आपको घरेलू जीवन में थोड़ा सा आपको जो पीस है वो कम करता है, और कहीं ना कहीं आपका स्वभाव में भी वृश्चिक राशि की वजह से वजह से जिद्दीपन आ जाता है, थोड़ा गुस्सा आ जाता है, तो उसे भी आपको कंट्रोल करना चाहिए। और इस वजह से भी आपके घरेलू जीवन में थोड़ा सा अशांति पैदा होती है चंद्रमा के कारण। और सातवां घर जो है शनि का, और वो स्वग्रही खुद के घर में बैठे हैं, पंच महापुरुष योग शशयोग बना रहे हैं। तो ये शशयोग आपको तरक्की देगा, मुखिया बनाएगा, लीडर बनाएगा। आप अपने समाज के, अपने एरिया के, अपने अपनी कई सारी फील्ड्स के आप जहाँ भी काम करोगे वहाँ पे एक लीडर बनोगे, प्रमुख बनोगे। मतलब आपको जो पॉलिटिकल में भी अगर आप गए तो वहाँ पे भी आपके हाथ के नीचे कई सारे कार्यकर्ता होंगे, आप किसी पोस्ट तक जा पाएंगे। लंबे टाइम अगर मेहनत करते हो, शनि धीरे धीरे फल देता है। पत्नी बहुत लकी होगी, पत्नी से बहुत फ़ायदा होगा, लेकिन थोड़ा बहुत मतभेद रहेगा तो आपको थोड़ा सा उसके उसके उसको आपको लेके चलना होगा, एडजस्ट करके चलना होगा। और चंद्रमा का जो मालिक है, चौथे घर का मालिक मंगल स्वग्रही है और केतु के साथ है। वाहन भी संभल के चलाना है आपको, नहीं तो दुर्घटना योग भी यहाँ पे बनता है। तो गाड़ी संभल के चलाइए, टू व्हीलर हो या चाहे वो फोर व्हीलर हो, तो इससे आपके लिए अच्छा रहेगा। और मंगल स्वग्रही है तो तरक्की तो देगा, फॉरेन घूमने जाने के भी योग बनेंगे, लेकिन बाधा उसे, क्योंकि केतु भी साथ में है तो अंगारक योग वहाँ पे बना रहा है। लाभ भाव जैसे मैंने बताया आपका बहुत बलवान है, दसवें भाव में सूर्य बहुत बलवान है, और जो विदेश का मालिक है चंद्रमा वो भी नीच का है, जैसा कि मैंने यहाँ पे बताया। तो विदेश विदेश से ज़्यादा आपको अपनी जगह पे ही आपके लिए ठीक है काम करना। तो ये आपकी कुंडली का एक जनरल एनालिसिस हुआ। और अगर हम नवमांश कुंडली की बात करते हैं, यहाँ पे ज़्यादा सूर्य बहुत पावरफुल हुआ है, उचका हुआ है, तो सूर्य का जो हमने स्टार्टिंग में आपको अच्छा बताया वो और ज़्यादा पावरफुल हुआ। और अगर हम एक यहाँ पे एक ही ग्रह सबसे ज़्यादा नेगेटिव हुआ है आपकी नवमांश कुंडली में, वो है गुरु, और वो है नीच का हुआ है। और गुरु यहाँ पे जैसा कि मैंने बताया ऑलरेडी गुरु राहु चांडाल योग में था, फिर नवमांश में भी वो खराब हुआ। यानी आप ऐसा समझिए कि जो गुरु भी एक लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, उसके पास पाँच पाँच कारक भाव है, बिजनेस का, पैसे का, फैमिली का, संतान का, मतलब सबसे प्रॉपर्टी का, प्रॉपर्टीज़ बनाने का। तो आपके इतने सारे योग तो पॉजिटिव है, लेकिन वो एक वहाँ पे एक बहुत बड़ा नेगेटिव रोल निभा रहा है। तो यहाँ पे गुरु को बलवान करना चाहिए। यहाँ पे आपको गुरु के बीज मंत्र के जाप करने चाहिए। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। गूगल पे लिखोगे तो लिख आपको आ जाएगा फोटो, उसका इमेज, गुरु का बीज मंत्र लिखना आप। और यहाँ पे आपकी अगर कुंडली में आप देखो, सोमवार के फास्टिंग करिए ट्वेंटी वन, कम से कम इक्कीस व्रत करो, एक टाइम खाना खाना है, दूध है, चावल है, ये सब चीज़ें खा सकते हो, नमक नहीं खाना है, सेंधा नमक वापर सकते हो किसी चीज़ में, एक टाइम खाना खाइए सोमवार को, तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। कंटिन्यू करिए। और सोमवार को सफ़ेद चीज़ों का दान करो। और गुरु के लिए आपको यहाँ पे पुखराज पहनना चाहिए और रूबी भी आप पहन सकते हो। रूबी, पुखराज और मूंगा, ये तीन आपके लकी स्टोन्स हैं।
ओरिजिनल स्टोन्स आप खरीदिए, पुखराज खरीदिए, मूँगा खरीदिए और रूबी खरीदिए। हमारी वेबसाइट पे भी आपको ओरिजिनल मिल जाएगा, जो आपको लिंक वेबसाइट की दिख जाएगी वीडियो में। तो इस तरीके से आप ये स्टोन्स बाय करके भी अपनी लाइफ को बहुत बेटर बना सकते हैं। जो उपाय और जो जाप मैंने बताया आप करिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि आपकी कुंडली काफ़ी अच्छी कुंडली है और पच्चीस एक दो हज़ार पच्चीस से आपको जो शुक्र की महादशा लग रही है वो आपके लिए बहुत ही बेस्ट पीरियड चालू होगा। चलिए, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम लेके आते रहेंगे। आप, आप लोगों के लिए ये जो फ्री हमने सीरीज़ चालू की है, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, तो हमें भी मोटिवेशन मिलेगा, हम और ज़्यादा आपके लिए वीडियोज़ ऐसे बना पाएंगे। धन्यवाद।